कि अच्वागत है कि अच्वागत हैं देगे हम पचास इंच का फोर के यूएजडी यहां पूरा पैनल लिखा लेंगे अब वीडियो को पोस्ट करता हूं में फिर आगे मैं आपको दिखाऊंगा कैसे क्याती होता है बिल्कुल आप बने रहेंगे थैंक्यू अब हमने कम्प्लीटली इसका फैनल पूरा खोली दिया है इसका रिप्लेक्टर सीट है यह दू और यह यह नूट्चे पड़ा हुआ है यह आप दिख रहे हैं दोस्तों कितनी एलीडी लगी है आप लगा लो इसका लाइन है वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन और सेवन लाइन है और एक लाइन में सिक्स्टीन एलीडी लगी है तो सिक्स्टीन इंटू सेवन अब जोड़ीजिये कितनी लगी है ठीक है अब हम वीडियो को पोस्ट करते हैं उसके बाद नेक्स स्टेप दिखाएंगे हम जब काम करेंगे तो थैंक्यू दोस्तों हम इसके सपोर्टर को निकाल ले हैं बड़ अब थोड़ा बहुत रागे एक दोपीस है यह है सारे सपोर्टर अब वान टू थ्री फोर थ्री लाइन सही है ना चार चार दुना आठ लाइन सही है दोस्तों आप देख रहे हैं हमने एक न्यू टेक्निक यूज किया है क्योंकि यह जो हमारा रिफिलेक्टर है इसके अंदर से हमें यह लगाने में बहुत प्रॉब्लम होती है तो हमने काटना पड़ता है बहुत टाइम लगता है कहने के मतलब तो हमने इसके उपर ही लगा है ठीक है आप देख सकते हैं यह देखिया है वह तच्छी ब्राइटनेस है यह अपना एक न्यू टेक्निक है थैंकियो दोस्तों अब मैं पैक करके फिर से आपको दिखाऊंगे कि अब क्या क्वाल्टी आ रही है स्क्रीन की हमारी 55 इंच वाली 4K LED का हमने पैनल लगा दिय त्रिया आप देख रहे हैं है यह दिए फिर वीडियो खास करके अपने टेकनीजन भाई के लिए हैं अब मैं यह दिखा रहा हूं कि इसमें पैनल लगाने में क्या खास बात का ध्यान रखना होता है यह देख रहा है आप कोर्णर एक कोनर देख रहा है न ठीक चाल देखे जूट करके और देखा रहो हूं है कि यह तो यह कॉर्णा बिल्कुल फ्रेम के नीचे बना तो पोर्णर मिल ना जाहिए और यह जो किनारी है मैं कैमरा का लाइट फोकस में बंद करता हूं तो यह सही दिखेगा आपको यह देखें यह देख रहे हैं आप यह उपर नीचे से लाइट हमारी जल लेगे ना तीन चार लाइट इसलिए उसके रिफ्लेक्शन आ जा रहा है यह दो किनारी एकदम और कॉर्णर दोनों मिला हुआ है दूसरी तरफ दी मैं दिखा रहा हूं आपको यह हम थोड़ा सब्सक्राइब कॉर्णर और किनारी टू किनारी ऐसे बता है दूसरा किनारी हो गया यह तीसरा किनारी हो गया ठीक दोस्तों अब इसको अमन करके फिर मैं आपको दिखाऊंगा मैं वीडियो पोस्ट करता हूं थेंक यू